नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रणब चौधरी, Civil Pathshala में आप सभी को स्वागत है। दोस्तों आज आप लोगों के लिए लेके आए हैं एक Indian House Plan. जी हाँ दोस्तों, स्क्रीन पे देख रहे हैं इसी मॉडल को आज आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे। बेसिकली ये मेरे एक सब्सक्राइबर के कमेंट के हिसाब से बनाया गया है। 38 फीट बाई 46 फीट का थ्री बी एच के का मॉडल ये रेडी किया गया है। आप अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही नया नया Indian house, House Plan हम लोग डेली बेसिस पे अपलोड करते हैं, तो आपको नॉलेज मिलने वाला है। यहाँ पे हम लोग बारीकी से हर एक चीज़, टेक्निकल नॉलेज, बेसिक नॉलेज, हर एक चीज़ बारीकी से डिस्कस करेंगे। Column positions, wall size, building costing, total details, interior के बारे में भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चैनल पे अगर नए हों तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, आपको नॉलेज अच्छा ही मिलेगा। ओके, अगर अपने प्लॉट के हिसाब से आपको प्लान चाहिए तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि कमेंट करने से हम लोग उसको देखते हैं एंड उसके बाद उसी कमेंट के ऊपर हम लोग ये वीडियो लाते रहते हैं। ओके, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम लोगों का सोशल मीडिया लिंक दिया हुआ है, आप जाके जुड़ सकते हैं। एंड अभी हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके, टोटल एरिया आप देख सकेंगे वीडियो के, अ, प्लॉट के टॉप से हम दिखा रहे हैं। टोटल एरिया जो रहेगा 38 फीट बाई 46 फीट का। ओके, तो फर्स्ट हम लोग की जो एंट्री रहेगा फ्रेंड्स, एंट्री पॉइंट में हम लोग सिट आउट प्रोवाइड करेंगे। ओके, 11 फीट 4 इंची बाई 4 फीट 6 इंची का। एंड इसके बाद आप देख पाएंगे राइट हैंड कॉर्नर पे जो यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, ये एक गैरेज दिया गया है। एंड सबसे जो मेन बात है फ्रेंड्स, जो कि मैं स्टार्टिंग में बोलना भूल गया, ये जो प्लॉट है ये नॉर्थ फेसिंग प्लॉट है, एज पर वास्तु किया गया है। बहुत ही बारीकी से हम लोग यहाँ पे वास्तु को ध्यान में रखा गया है, तो आप ज़रूर नॉर्थ फेसिंग आपको प्लान चाहिए तो ये देखिए। ओके, गैरेज जो यहाँ पे है 12 फीट बाई 14 फीट 10 इंची है। ओके, तो यहाँ से हम लोग एंट्री करेंगे। ये जो डोर आप देख रहे हैं फ्रंट में 3 फीट का डोर दिया गया है। यहाँ से अगर एंट्री करेंगे तो हम लोगों को मिलेगा यहाँ पे एक बिग साइज का ड्राइंग एरिया, 11 फीट 4 इंची बाई 15 फीट 10 इंची का। ओके फ्रेंड्स, ड्राइंग एरिया में हम लोग यहाँ पे सोफा प्रोवाइड करेंगे, इस वॉल पे टीवी कैबिनेट हम लोग प्रोवाइड करेंगे। ओके, एंड ये जो कॉर्नर पे देख रहे हैं, लेफ्ट हैंड साइड कॉर्नर पे आप देख रहे हैं, ये जो है ये गेस्ट रूम है। ओके, गेस्ट रूम को हम लोग सीट आउट से एक एंट्री दिए हैं, जो कि 3 फीट का ये एंट्री रहेगा, एंड एक एंट्री दिए हैं ड्राइंग एरिया से। ओके, में आप देख लीजिएगा यहाँ से एंट्री एक प्रोवाइड किया गया है। ओके, तो ये जो गेस्ट रूम है फ्रेंड्स, ये गेस्ट रूम का जो एरिया है 12 फीट बाई 14 फीट रहेगा। 12 फीट बाई 14 फीट एरिया है। यहाँ पे हम लोग एक बेड एंड एक यहाँ पे कवर्ड वगैरह प्रोवाइड किए हैं। प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे एक विंडो एंड फ्रंट में एक विंडो प्रोवाइड किया गया है। एंड गेस्ट रूम में अटैच टॉयलेट दिया गया है। देख लीजिए यहाँ पे छोटा सा एक अटैच बाथ प्रोवाइड किया गया है जो कि seven feet six inch by five feet six inch. Okay, sir subscriber का कमेंट रहता है कि सर ड्राइंग एरिया में एक टॉयलेट तो रहना चाहिए। तो देखिए ड्राइंग एरिया में भी हम लोग एज पर वास्तु के अकॉर्डिंग एक टॉयलेट प्रोवाइड किए हैं। इस डोर से हम लोग टॉयलेट पे प्रोवाइड करेंगे, टॉयलेट में प्रवेश करेंगे। ये जो डोर है ये ढाई फीट का डोर रहेगा एंड ये जो टॉयलेट साइज रहेगा friends twelve feet by five feet six inch का। ओके, नेक्स्ट हम लोग चले जाएंगे ये सेक्शन पे, लॉबी सेक्शन पे। तो यहाँ पे आर्क देके एक डोर प्रोवाइड किया गया, सिक्स फीट प्रोवाइड किया गया है। सिक्स फीट देखिए एक आर्क दिया गया है एंड प्रोवाइड किया गया है। देख लीजिए यहाँ से हम लोग यहाँ पे पर्दा वगैरह प्रोवाइड कर देंगे ताकि गेस्ट वगैरह अगर आपको ड्राइंग एरिया में आएगा देन ये घर के अंदर नहीं, आप अगर नहीं चाहेंगे तो नहीं देख पाएंगे। ओके, तो चलिए यहाँ पे हम लोग लॉबी एरिया मिलेगा। यहाँ पे देख लीजिए 11 फीट 4 इंची बाई 12 फीट 6 इंची ओनली लॉबी एरिया मिलेगा। Okay, and stair cum dining area जो सेक्शन है 11 फीट 4 इंची बाई 11 फीट 4 इंची का। एंड यहाँ पे जो स्टीयर लेंथ प्रोवाइड किया गया है साढ़े तीन फीट का स्टीयर लेंथ प्रोवाइड किया गया हर एक जगह पे। डबल एल शेप में हम लोग यहाँ पे स्टीयर प्रोवाइड किए हैं। बहुत ही अच्छा लगता है ये ये अगर स्टीयर आप घर के अंदर रखेंगे तो बहुत ही अच्छा लगता है। ओके, एंड देख लीजिएगा फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग एक कॉमन टॉयलेट का बात दिया गया बिग साइज का 12 फीट बाई 8 फीट का। ये साइज में तो एक घर आ जाता है। 12 फीट बाई 8 फीट का एक टॉयलेट प्रोवाइड किए हैं। ओके, एंड सेकेंड जो बेडरूम है गेस्ट रूम है फर्स्ट बेडरूम, सेकेंड बेडरूम आपको मिलेगा। ये जो डोर है इस डोर से एंटर करेंगे 3 फीट का। एंड यहाँ पे जो बेडरूम मिल जाएगा 12 फीट बाई 15 फीट 4 इंची का। प्रॉपर वेंटिलेशन 5 फीट का हम लोग प्रोवाइड करेंगे। ओके, यहाँ पे आप टू विंडो भी प्रोवाइड कर सकते हैं, पीछे की तरफ भी एक विंडो प्रोवाइड कर सकते हैं। हम लोग यहाँ पे नहीं प्रोवाइड किए क्योंकि कॉस्टिंग बढ़ जाएगा आपका। ओके, तो यहाँ पे हम लोग सिर्फ यही सब प्रोवाइड किया गया, एक बेड प्रोवाइड किए हैं एंड यहाँ पे एक कवर्ड प्रोवाइड किए हैं। Okay, next as per vastu south east corner पे किचन प्रोवाइड किए हैं। इस डोर से हम लोग एंटर करेंगे किचन में। ओके, किचन जो साइज रहेगा friends 12 feet by 11 feet 4 इंची का। एंड मॉड्यूलर किचन हम लोग प्रोवाइड किए हैं, आप देख सकते हैं पूरा सेटअप हम लोग यहाँ पे प्रोवाइड किए हैं। ओके, नेक्स्ट बेडरूम में आ जाते हैं। थर्ड वाला जो बेडरूम है इस डोर से एंटर करेंगे, 3 फीट का डोर है। एंड यहाँ पे जो बेडरूम आपको मिलेगा 12 फीट बाई 12 फीट का एक स्क्वायर बेडरूम मिलेगा। ओके, तो वीडियो मतलब सारा डिस्कस हम लोग कर चुके हैं पूरा प्लान का। एंड इसका अगर वॉल साइज़ के बारे में बात करेंगे, देखिए जितना आउटर वॉल देख रहे हैं ना रेड कलर का, जितना आउटर वॉल मतलब बाहर की तरफ जो वॉल दिया दिखाई दे रहा है, ये वॉल जो है ये टेन इंची का है। एंड इनर जितना सारा वॉल देख रहा है ये सिक्स इंची का वॉल है। ओके, एंड इसका कॉस्टिंग कितना आएगा फ्रेंड्स, लगभग लगभग 21 टू 25, मतलब 21 टू 25 लैक्स खर्चा आएगा इसका ग्राउंड फ्लोर रेडी करने में। ओके, ओनली सिविल पार्ट हम लोग बताए हैं, अप्रॉक्स 21 टू 25 लैक्स खर्चा आएगा। ये जगह के हिसाब से वेरी करेगा, आप कहाँ से बिलोंग करते हो उसी हिसाब से वेरी करेगा। तो ये प्लॉट आपको कैसा लगा, ये प्लान आपको कैसा लगा, आप मुझे ज़रूर बताइए कमेंट करके। अगर अच्छा लगा तो फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि ऐसे ही नया नया Indian House Plan हम लोग लाते रहते हैं। बहुत ही मॉड्यूलर एकदम नया जो करेंटली मार्केट में चल रहा है उसी हिसाब से हम लोग लाते हैं, तो आप लोगों को भी शायद अच्छा लगता है, इसीलिए इतना प्यार देते हैं, हम सपोर्ट करते हैं एंड हम लोग वीडियो डेली बेसिस पे लाते हैं। तो प्लान अगर अच्छा लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। एंड आप अगर अपने प्लॉट को मॉडिफाई करना चाहते हैं मेरे से तो कमेंट ज़रूर कीजिए एंड कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको अगर अर्जेंट बेसिस पे चाहिए, मेरा व्हाट्सअप नंबर दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं थ्रू व्हाट्सअप। ओके, एंड इसका जो अगर पीडीएफ आपको चाहिए तो मेरे वेबसाइट में रह जाएगा Civil Pathshala डॉट कॉम, यहाँ पे आप देख रहे हैं Civil Pathshala डॉट कॉम, इसी साइट पे आपको मिल जाएगा इसका पीडीएफ। तो आज के लिए इतना ही friends, thank you very much, जय हिंद, वंदे मातरम।